बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके ज़ायक़ों में। मेरे पास अगर आप एक जैसा nashta कर करके तंग आ गए हैं तो आज की शानदार नाश्ते की Recipe आपके लिए है। ये आपको आलू के पराठे, पूड़ियाँ दोनों चीज़ें भुला देंगी क्योंकि इसमें दोनों चीज़ें बहुत ही शानदार तरीके से ऐड की गई हैं। बिल्कुल टाइम नहीं लगता, मिनटों में Recipe तैयार हो जाती है और शानदार ब्रेकफास्ट आपको कुछ नया और कुछ अच्छा खाने को मिलेगा। तो Recipe को एंड तक देखिए। यहाँ पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूजी हमने लेनी है एक कप, अच्छे से हमने इसको छान लेना है और पौना कप इसमें हमने गर्म पानी कर देना है। उसके बाद आपने इसको अच्छे से कर देना है मिक्स और मिक्स करने के बाद आपने इसको रख देना है साइड पे, ठीक है। इसको साइड पे रखेंगे और उसी दौरान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दो से तीन छोटे साइज़ के आलू जिसको मैंने छिलके समेत बॉयल कर लिया था। इस तरह बॉयल करने से आलू का फ्लेवर बहुत ही बेहतरीन होता है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इसका छिलका कर देना है रिमूव और छिलका रिमूव करके आपने इसको कद्दूकश कर लेना है। और इसी दौरान अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें एक इनाम होता है। इस Recipe में आपने इसको ग्रेट ही करना है क्योंकि इसी तरह से हमें ये चाहिए जिसमें बिल्कुल ये स्मूथली इस तरह से मैश हो जाए। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पे सूजी के अंदर हम इस आलू को ऐड कर देंगे, ठीक है। सूजी पानी अच्छे से पी चुकी है, इसका दाना जो है वो फूल चुका है। वन टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे, वन टीस्पून इसमें नमक ऐड कर देंगे। मसाले आप कम ज़्यादा अपने फ्लेवर के हिसाब से कर सकते हैं। हल्दी, ज़ीरा हाफ टी स्पून साबुत और थोड़ी सी अजवाइन इसमें ऐड कर देंगे। यह हमारे पास आ, कसूरी मेथी एक चुटकी सिर्फ जाएगी क्योंकि कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत तेज़ होता है, इसकी क्वांटिटी आप ज़रा कम इस्तेमाल किया करें। चलें जी, इसमें एक कप हम आटा या मैदा ऐड कर देंगे अच्छे से छान कर और एक से दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। अब आपने इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और बहुत ही एक शानदार सी आपको डो मिल जाएगी। इसमें आलू जो है वो आपको रात को बॉयल करके रख सकते हैं, इससे आपका टाइम बच जाएगा और सुबह ब्रेकफास्ट में आपको आसानी हो जाएगी। यहाँ पे हम इसमें थोड़ा सा धनिया भी ऐड कर देते हैं, एक शानदार सी खुशबू फ्लेवर आ जाएगी। चलें जी, डो बन गई है। पाँच मिनट का स्टे देंगे ताकि जो आटा या मैदा है वो अच्छे से स्टेबल हो जाए। चलें जी, अब हम क्या करेंगे, इसके छोटे छोटे आपने पेड़े बनाने, बड़े पेड़े आपने इसके नहीं करने। पता है क्यों? क्योंकि इसके अंदर आलू है, बड़ा अगर आप पेड़ा करेंगे तो ये बड़ी पूड़ी, बड़ी रोटी, बड़ा पराठा आपका नहीं बन पाएगा, ठीक है। ये थोड़ी सी नरम होती है। चलें जी, आप इसको खुश्के से भी बना सकते हैं और इस तरह से ऑयल पे भी के भी ऊपर भी आप इसको बना सकते हैं। दोनों तरीके ही बहुत आसान है, जो आपको आसान लगे। वैसे ऑयल के साथ ये ज़्यादा आसानी से बन जाती है, ठीक है। उसके बाद फुल गर्म ऑयल के अंदर आपने इसको डीप फ्राई करना है, जिस तरह से हम पूरियों को करते हैं शानदार तरीके से। ये देखिएगा, इसको आपने दबा देना है, ये फूल कर ऊपर आ जाएगी और बहुत ही फ्लफ़ी सी बनेगी। ये देखिए आप, मैं सीन कट नहीं कर रहा ताकि आपको अच्छे से नज़र आए।
मिनटों में बल्कि सेकंड्स में ये शानदार सी पूड़ी जो है वो तैयार हो जाती है, ठीक है। ये देखिए आप कितनी फूली फूली है। चलें जी दूसरी भी बना लेते हैं। ऑयल आपने अच्छे से गर्म रखना है, ठंडे ऑयल के अंदर आपने इसको नहीं डालना वरना ये इकट्ठी हो जाएगी उसी जगह पे, ठीक है। इसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। ये देखें कितनी मज़ेदार बनती है और दिखने देखने में भी बहुत मज़ा आता है। ये देखिए आप माशाल्लाह से इसी तरह से हम सबको तैयार कर लेंगे। ये देखिए आप माशाल्लाह से कितना खूबसूरत ये सीन लग रहा है। चलते हैं फाइनल लुक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जिस माता में सो शानदार आलू का पराठा, आलू की पूरी, आलू का भटूरा तैयार है। दुआ में रखी वीडियो को लाइक कीजिए, जान तक अल्लाह हाफिज़।